हमें कहा गया है कि a train travel at 82.6 kilometre per hour की स्पीड से, तो आपको बताना है कि ये 15 मिनट्स में कितना चलेगी। देखिए हमें पता है क्या कि अगर कोई चीज़ किल, किलोमीटर में है, यानी कि वन किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो थाउजेंड मीटर हमें पता है, एंड वन आवर में कितना होता है, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड। तो आपके किलोमीटर पर आवर से हम इसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो क्या आएगा, तो ये आएगा आपका टू फाइव ज़ा टेन एंड ये एटीन, यानी कि five by eighteen metre per second में हम इसे चेंज कर लेंगे। क्या से, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फाइव बाई एटीन से, तो ये मीटर पर सेकंड में हो जाएगा। जब आप इसे सॉल्व करोगे ना तो आपको क्या पता चलता है कि टू नाइन सा एंड टू से अगर मैं इसे करूँ two four one point one three, okay, यानी कि four one three by ten into five by nine, five one ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, यही आ रहा है। तो ये हमारा क्या है, four one three by eighteen metre per second. लेकिन इन्होंने हमसे क्या पूछा है कि ये फिफ्टीन मिनट्स में कितना चलेगी। हमें पता है कि पर सेकंड ये कितना चल रही है, तो अब हम फिफ्टीन मिनट्स में निकाल लेते हैं। तो four one three by eighteen ये एक सेकंड में चल रही है, तो फिफ्टीन मिनट में कितना चलेगी, तो इंटू फिफ्टीन कर दें। लेकिन ये तो सेकंड में है ना, तो इसको हमें मिनट में कन्वर्ट करना होगा, इसलिए हम इसे सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे। और जब आप इसे सॉल्व करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये फिफ्टीन मिनट्स में कितना चलेगी। तो हम करते हैं थ्री सिक्स ज़ा थ्री फाइव ज़ा सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टेन ज़ा। अब फोर वन थ्री को जब मैं फाइव से मल्टीप्लाई करती हूँ तो आता है फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव सिक्स, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एंड ये इसका वन जीरो, तो आया ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स फिफ्टी मीटर्स जो है आपकी ट्रेन फिफ्टीन मिनट्स में ट्रेवल करेगी। This is the answer.